तो हाय गाइस, यहाँ पे आप लोग देखिए इस नदी पे एक लड़का जो है वह नहाते हुए निकल रहा है और ये जो नदी है वह स्वर्णरेखा नदी है जो कि झारखंड और पश्चिम बंगाल के बॉर्डर एरिया पर है और यह सोनातू थाना के दुलमी गांव में और पश्चिम बंगाल के बागमुंडी थाना के बीच में पड़ता है और यह जो है दोनों के बीच के सीमा रेखा बनाती है। देखिए आप लोग को पूरा मैं सामने से दिखाता हूँ किस प्रकार से पानी भरा हुआ है और यहाँ पर पानी बहता हुआ जा रहा है। प्रकृति के बीच में से कितना अच्छा मनोरम दृश्य है। पानी को एकदम मैं बिल्कुल सामने से वीडियो आप लोगों के लिए बनाया हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और देखिए इसको मैं थोड़ा सा कैमरा को थोड़ा सा घुमाता हूँ। बहुत ही चौड़ी नदी है और यह जो नदी है वह स्वर्णरेखा नदी है जो कि यहाँ पर चौदह जनवरी और पंद्रह जनवरी को मेला लगता है। टूसू पर्व के शुभ अवसर पर मकर संक्रांति भी होता है। देखिए यहाँ पर आदमी लोगों का यहाँ पे नहाना धोना भी लगा हुआ है। साथ ही साथ आप लोग यहाँ पे पुल देख रहे हैं और इसी पुल के मदद से ही लोग झारखंड से बंगाल और बंगाल से झारखंड आना जाना करते हैं। देखिए पानी का बहाव कितना तेज़ है। आप लोग यहाँ पर देखिए बिल्कुल सामने से वीडियो बनाया हुआ है आप लोगों के लिए। काफ़ी चौड़ी नदी है, पानी का बहाव आप लोग देख ही रहे हैं। देखिए ये जो पुल है और यहाँ पर देखिए पूरा बादल भी हल्के छाए हुए हैं, साथ साथ ब्लू ब्लू भी आसमान नज़र आ रहा है। देखिए पुल को थोड़ा सा मैं और लंबा करके दिखाता हूँ। देखिए आदमी भी पार हो रहे हैं पुल में, आप लोग देख ही रहे हैं। पुल काफ़ी लंबा और चौड़ा है। देखिए यहाँ पे बाइक भी धुलाई हो रहा है आदमी के द्वारा। और यहाँ पर देखिए पानी का बहाव जो है वह अपनी दिशा में बढ़ती जा रही है। देखिए ब्लू आसमान, हल्के बादल भी हैं, मनोरम दृश्य है। नदी के किनारे से बैठे हुए इतना अच्छा लग रहा है। पानी थोड़ा सा गंदा भी हो गया है क्योंकि बारिश के मौसम की वजह से पानी बहुत गंदे टाइप से बह रहा था। देखिए आसमान कितना नीला और साफ दिख रहा है, बढ़िया नज़ारा है एकदम से। मन मोह लिया मेरा तो पूरा मन मोह लिया। देखिए आप लोग भी यहाँ पे देख सकते हैं, लगता है कि वॉलपेपर है इस प्रकार से यहाँ पे दिख रहा है। देखिए थोड़ा सा मैं नदी किनारे का जो है 360 के हिसाब से मैं घुमा के दिखा रहा हूँ आप लोगों को। चट्टाने भी है और देखिए यहाँ पे पुल थोड़ा सा दिख रहा है आप लोगों को, यहीं से शुरुआत होता है पुल। इस प्रकार से देखिए, देखिए एक पूरा 360 डिग्री में एकदम तेज बहाव में भी यहाँ पे लोग नहा रहे हैं, जो कि थोड़ा सा डरावना है, डेंजरस है, थोड़ा सा सावधानी पूर्वक नहाना होगा।
तो यह नदी जो है स्वर्णरेखा है और यहीं पर मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर यहाँ पे टूसू पर्व के शुभ अवसर पर मकर मकर संक्रांति का नहाना होता है। तो आप लोग कभी आते हैं यहाँ पर तो यहाँ पे विजिट कीजिए, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। और नदी में नहाना है तो सावधानी पूर्वक नहाना है, देखिए क्योंकि बारिश की वजह से पानी भर गया है।